इसके बाद और भी ये बढ़ जाएगा जब दी हूँ। समायरा के टेबल का भी डस्टिंग यहाँ पर चल रही है। डस्टिंग करते करते कुछ ज़्यादा कलर इधर उधर फैल गया। पहले क्लीन करती हूँ एंड then उसके बाद बारी आती के ऊपर हमने शॉपिंग से रिलेटेड बैग रखा है। पर्टिकुलर कमेंट मुझे रेगुलरली रिसीव हो रहे हैं। सो, देखिए फ्रेंड्स को ब्लॉग में कम से कम 10 से 15 तो मैंने इस स्टिक के हेल्प से उन समर में स्पेशली सुबह के टाइम ना मैं पोहा ना फ्रेंड्स सारे रूम से जितना भी कूड़ा कचरा रिफ्रेशिंग जूस एडिटिंग वाला काम है वो कंप्लीट कर लिया करती हूँ। स्वागत है आप सभी फ्रेंड्स का एक बार फिर आपके अपने चैनल जिसका नाम है Vj's Wonderlife के एक और नए ब्लॉग में। संजू समायरा दोनों ऑफिस और स्कूल के लिए निकल चुके हैं और रियलिटी में अभी ये है मेरे घर का हालत। देखिए कूलर में पाइप से पानी भरने के बाद पाइप वहीं पर है, कपड़े समायरा के चेयर के ऊपर है। डाइनिंग टेबल तो अभी डाइनिंग टेबल नहीं लग रहा है, मल्टीपर्पज़ कोई स्टेशन लग रहा है और बेड का भी कुछ ऐसा ही हालत है। ये रियल फुटेज है, मैंने कुछ एडिट नहीं किया है, कुछ भी सेट नहीं किया है। संजू समायरा के जाने के बाद घर का जो अभी हालत है मैं आपसे वही शेयर कर रही हूँ। और देखिए किचन में सुबह का मतलब जो ब्रेकफास्ट है, टिफ़िन बनाने का जो भागदौड़ है, उसमें किचन का जो हालत है ना उसके बाद कुछ ऐसा ही लगता है। आई I mean mean, सबके घर में ऐसा ही होता होगा। एक्चुअली सबके घर से जाने के बाद ही जो टाइम है ना उसमें हम लोग घर का काम स्टार्ट कर देते हैं। आजकल हमारे पूरे देश में इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, सबसे ज़्यादा तो मेरे ख्याल से वेस्ट बंगाल में पड़ रही है। एंड आज का आगरा का जो टेम्परेचर है वो अभी का मैं आपको बता रही हूँ, ये 31 डिग्री दिखा रहा है। इसके बाद और भी ये बढ़ जाएगा जब तक धूप बहुत ना चढ़ती रहेगी, जितना चढ़ता रहेगा धूप उसके साथ साथ गर्मी और भी बढ़ते रहेगा। तो फ्रेंड्स यही ना सुबह का जो यही आवर है ना, ये सबसे बेस्ट होता है घर का मैक्सिमम जो काम है वो निपटा लेने का। तो मैं यहाँ पर देखिए सबके जाने के बाद होता है ना थोड़ा सा मन करता है कि रिलैक्स करे, थोड़ा सा फ़ोन चला ले या थोड़ा सा टीवी ऑन कर ले। मैं बिल्कुल इन सब चीज़ों में टाइम नहीं वेस्ट करती हूँ क्योंकि मुझे पता है इसके बाद इतनी धूप पड़े, हर एक रूम इतना गर्म हो जाएगा कि घर का छोटा मोटा काम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा उसमें। बेड के दोनों तरफ छोटे-छोटे दो टेबल लगाए गए हैं। इस साइड पहले मैं सोया करती थी तो यहाँ पर मेरे सामान रहते थे, लेकिन आजकल कूलर का ठंडा हवा की वजह से संजू इस साइड सोते हैं क्योंकि मुझे थोड़ा ना जल्दी ठंडा लग जाता है, तो मैं इस साइड सोने लगी हूँ जहाँ पर थोड़ी कम हवा आती है। तो देखिए बेड साइड का जो टेबल है वो भी हमने चेंज कर लिया है, उस साइड वाला मेरा हो गया है और उस तरफ वाला कूलर की तरफ वाला वो संजू का हो गया है। तो देखिए दोनों सेट कर दिए है, बेड भी सेट हो गया है। तो अभी देखिए बेड कितना क्लीन और घर थोड़ा सा ना ऑर्गेनाइज लगना स्टार्ट हो गया है।
There's not much to do when all I
इस साइड वाले बॉक्स में ना मैं बेसिकली कोई कपड़े या कुछ भी नहीं रखती हूँ, ज़्यादातर खाली ही रखती हूँ, लेकिन कल कुछ ट्रंक से कपड़े निकालने के चक्कर में इससे कुछ कपड़े निकल गए थे एक्स्ट्रा, तो इसी के ऊपर रखा था, वो मैं अभी सेट कर दे रही हूँ। बेसिकली इस बॉक्स को मैं यूज़ करती हूँ जो बेडिंग में एक्स्ट्रा कंबल या चादर यूज़ होते हैं ना, उसको रखने के लिए। कंबल अभी भी हमने बाहर इसलिए रखा है कि देखिए मिडनाइट में जब कूलर की हवा से सर्दी लगने लगती है ना, तो किसी की भी हिम्मत नहीं होती कि अपना नींद तोड़ के कूलर बंद करने जाए। वेल, जितने भी एक्स्ट्रा कपड़े निकले थे वो तो मैंने लॉकर में सेट करके रख दिया है एंड अभी बारी आती है समायरा के स्टडी टेबल को थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करके रखने का, क्योंकि ना रिसेंटली प्रिंटर जो है वो भी हमने समायरा के स्टडी टेबल के ऊपर ही रखवा दी है, सो इसलिए आपको ना टेबल थोड़ा ज़्यादा मैसी लग रहा होगा, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स प्रिंटर काफ़ी बड़ा है और उसके एक्स्ट्रा वायर भी होते हैं, तो उसको सेट करने के लिए ना मुझे समायरा के कॉपी किताब फिर से ना थोड़ा इधर उधर एडजस्ट करना पड़ा।
is thinking about you, not doing well.
साथ ही प्रिंटर का मैं यहाँ पर डस्टिंग भी कर दे रही हूँ। समायरा के टेबल का भी डस्टिंग यहाँ पर चल रही है और ढक के रखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि धूल ना कहाँ से आ जाएगी अंदर कुछ पता नहीं चलता है। इस वाले स्टडी चेयर पे बेसिकली समायरा बैठ के स्टडीज़ तो नहीं करती है बहुत ज़्यादा, लेकिन कलर, ड्राइंग, पेंटिंग वगैरह करती है। तो देखिए पेंटिंग करते करते कुछ ज़्यादा कलर इधर उधर फैल गए थे, तो मैंने एक वेट वाइप से इसको ना थोड़ा सा रब कर दिया है और ईज़िली सारे जो कलर्स है वो रिमूव हो गए हैं। सो देखिए रूम के इस साइड का ऑर्गेनाइजेशन, क्लीनिंग, डस्टिंग सब कुछ हमने कर लिया है।
When nothing really matters, that's all I wanna.
हमेशा से ही ना फ्रेंड्स मैं बेडरूम को पहले क्लीन करती हूँ एंड then उसके बाद बारी आती है इस ड्राइंग रूम की। You know friends, कभी-कभी ना काम करने की इच्छा होती है अंदर, लेकिन किसी कारण ना हम लोग कर नहीं पाते हैं। एंड जब भी हम सामने किसी और को काम करता हुआ देखते हैं ना, तो अंदर से एक मोटिवेशन आता है कि नहीं चलो हम लोग भी उठते हैं और घर का काम करना स्टार्ट करते हैं। बेसिकली आज का जो ब्लॉग बनाने का मोटिव है ना, वो सिर्फ इतना ही है फ्रेंड्स कि मेरे बताए हुए टिप्स और मेरे काम करने के तरीके से आपको थोड़ा सा भी अगर मोटिवेशन मिले, आपके लाइफ में अगर थोड़ा सा भी ये काम आए, तो इससे खुशी की बात ना मेरे लिए और कुछ नहीं होगी। इस रूम में बेसिकली तीन ट्रंक है, एक के ऊपर हमने शॉपिंग से रिलेटेड बैग रखा है, संजू का नाइट ड्यूटी वाला बैग भी यहीं पर है। दूसरे वाले बॉक्स पे हमने एक ना सिटिंग एरिया बना के रखा है जिसको नेट वाले कर्टन से डेकोरेट किया है और कुशन भी रखे हैं, बीच बीच में चेंज भी करती रहती हूँ, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स रूम में अगर आप थोड़ा सा ना चेंज करते हैं, यहाँ का सामान वहाँ कर देते हैं, तो रूम में ना एक नयापन आता है जिससे आपको रूम की एक फ्रेशनेस और पॉजिटिव वाइब मिलने लगती है।
Down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I want.
तो चलिए अभी इसी रूम में जो टीवी कैबिनेट है उसको भी ना थोड़ा सा क्लीन और रीऑर्गेनाइज कर लेते हैं। हर एक ब्लॉग में एक ही पर्टिकुलर कमेंट मुझे रेगुलरली रिसीव हो रहे हैं, वो है कंप्लीट क्वार्टर टूर का। तो फ्रेंड्स क्वार्टर टूर मिलेगा और थोड़ी सी सब्र कर लीजिए। क्वार्टर देखिए चेंज अगर हो जाता है तो नए वाले क्वार्टर में आपको रूम टूर मिलेगा। सो, देखिए फ्रेंड्स टीवी कैबिनेट का जो ये वाला एरिया है यहाँ का अच्छे से ऑर्गेनाइजेशन, क्लीनिंग और डस्टिंग भी अच्छे से हो गया है और अभी ये कुछ ऐसा लग रहा है।
Don't know where you are, cause you're not here.
Artificial plant का भी इतना अच्छे से मैं केयर करती हूँ कि मेरे घर में जो आने वाले मेहमान हैं वो एक बार तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये रियल प्लांट है या फेक प्लांट है।
Don't know where you are, cause you're not.
दोनों रूम का क्लीनिंग के बाद अभी मैं डाइनिंग एरिया को क्लीन करने आ गई हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर जो मिरर है इसको मैंने थोड़ा साफ़ कर दिया कोलिन लगा के, एंड क्योंकि अभी समर टाइम है, पाइप का ज़रूरत फ्रीक्वेंटली पड़ते रहता है, तो पाइप भी मैंने यहीं पर ही रख दिया है। वैसे तो हाउस वाइफ का जो काम है फ्रेंड्स वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चलता ही रहता है, लेकिन एडिट करके ना हम इसको ब्लॉग में कम से कम 10 से 15 मिनट में करके ना आपको प्रेजेंट करते हैं। सो फ्रेंड्स आपका एक लाइक और एक प्यारा सा कमेंट ना बहुत मोटिवेट करता है हम जैसे छोटे क्रिएटर्स को। तो प्लीज़ दिल खोल के लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। सारे रूम को ऑर्गेनाइज़ करने के बाद जितना भी डस्ट निकला है ना उसको अभी क्लीन करने का टाइम आ रहा है। लेकिन सबसे पहले ना फ्रंट वाले रूम में थोड़ा बहुत मुझे स्पाइडर वेब दिख रहे थे, तो मैंने इस स्टिक के हेल्प से उन सभी को निकाल लिया है, क्योंकि मेहमान आके ना इसी रूम में बैठते हैं और ज़्यादातर स्पाइडर वेब देखना आप रात को लाइट जलाने के टाइम ही दिखते हैं, दिन के टाइम ये बिल्कुल नहीं दिखेंगे। समर में स्पेशली सुबह के टाइम ना मैं पोहा और उपमा, डोसा ये सब बनाना पसंद करती हूँ। रोटी और पराठा स्पेशली मैं अवॉइड करती हूँ, क्योंकि देखिए किचन में फ़ैन चलते रहता है तो जो डस्ट है ना आटे का वो इधर उधर उड़ता है और डबल सफाई करनी पड़ती है। वैसे आज मुझे समायरा को टिफ़िन में ना पनीर स्टफ पराठा बना के देना पड़ा है, जिसका शॉर्ट वीडियो में मैंने बनाया है, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। किचन काउंटर टॉप का क्लीनिंग और थोड़ा सा रीस्टॉकिंग तो मैंने यहाँ कर दिया है। अभी सुबह के जितने भी बर्तन निकले ना फ्रेंड्स उसको क्लीन करना है।
मेरे घर में ये बहुत अच्छी एक आदत मैंने इंक्लूड किया है, चाहे बर्तन मैं वॉश कर रही हूँ या संजू, बर्तन वॉश करने के बाद ना सिंक एरिया को भी अच्छे से हम वॉश करते हैं। ऊपर क्वार्टर होने की वजह से ना फ्रेंड्स, सारे रूम से जितना भी कूड़ा कचरा झाड़ू लगा के मैं निकालती हूँ ना, उसको घर पे ही मुझे रखना पड़ता है। अगर नीचे रूम होता है तो हम डस्टिंग करके या झाड़ू लगा के ना उसको बाहर फेंक देते हैं, लेकिन इसको इकट्ठा करके मुझे डस्टबिन में ही डालना पड़ता है और सुबह तक का वेट करना पड़ता है। सफाई वाले भैया आएंगे तभी ये सब कचरा घर से बाहर निकलेगा। जब एक हाउस वाइफ का घर क्लीन एंड ऑर्गेनाइज होना, तब जाके वो होती है टेंशन फ्री और अपने दूसरे काम पे वो तब जाके फोकस कर सकती है। वेल, यहाँ पर मैं नहा धो के किचन में आ चुकी हूँ। सबसे पहले तो मैंने राइस बिठाया और यहाँ बन रहा है आलू भाजा। आज मैं आपसे बंगाली का authentic summer special lunch share करने वाली हूँ। थोड़ा सा कच्चा आम यहाँ पर उबालने के लिए मैंने डाला है। इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच चीनी, नमक और थोड़ा सा हल्दी। इसको ढक के हम लोग थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे। आम थोड़ा सा बॉईल यहाँ पर हो चुका है। यहाँ पहले से वॉश किया हुआ एंड पानी में भिगाया हुआ मसूर दाल मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। इसको फिर से ढक देंगे। चलिए एक समर कूल रिफ्रेशिंग ड्रिंक बनाते हैं। जार में मैंने थोड़ा सा वाटरमेलन और थोड़ा सा बीट रूट कट करके डाला है। उसको अच्छे से ग्राइंड कीजिए और छन्नी में अच्छे से छान लीजिए। आपको मिलेगा एक रूबी कलर का बहुत ही प्यारा सा रिफ्रेशिंग जूस।
Not here. It's been way too long.
घर का काम जल्दी फिनिश करके जो फ्री टाइम मुझे मिलता है ना, उसमें मैं बैठ के मेरा जो ब्लॉगिंग है उसका एडिटिंग वाला काम है वो कंप्लीट कर लिया करती हूँ। तड़का वाले पैन में थोड़ा सा सरसों तेल, राई के दाने और सूखा मिर्च डाल के हमें इसको दाल में तड़का लगा देना है। खट्टा दाल, आलू भाजा, राइस और फ्रेश कटा हुआ खीरा, ये था आज हमारा समर स्पेशल थाली। I just hope friends कि आज का जो समर स्पेशल ब्लॉग था वो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं एक और नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए bye, take care and thanks for watching.